जीवन में सुख को पाना है तो भोलेनाथ को मनाना है। साधारण सा दिखने वाला कपूर करेगा बड़े से बड़े कष्टों को दूर। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भगवान शिव को देवों के देव महादेव कहा जाता है। भगवान शिव भोलेनाथ हैं क्योंकि वो अपने भक्तों की सभी मुरादों को पूरा कर देते हैं। भगवान शिव अपनी थोड़ी सी आराधना से ही प्रसन्न हो जाते हैं और आशीर्वाद देते हैं। माना जाता है भगवान शिव माँ गौरी का पूजन करने से धन, समृद्धि और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। भोलेनाथ अपने भक्तों के हर कष्ट को दूर करते हैं। सात्विक मन से भगवान शंकर का पूजन किया जाए तो वे सारे दोष और कष्टों को दूर कर देते हैं। दोस्तों, भोलेनाथ को सफेद रंग की वस्तुएं अति प्रिय हैं। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए और चंद्र ग्रह के अनुकूल प्रभाव प्राप्त करने के लिए सभी प्रकार के सफेद खाद्य पदार्थ जैसे कि दूध व दूध से बनी चीजें, चावल, सफेद तिल, अखरोट, मिश्री, बर्फी जैसी मिठाइयाँ आदि का प्रयोग अधिक से अधिक करना चाहिए। भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए दूध, दही, कोई सफेद कपड़ा, चीनी आदि का भी दान करने से लाभ प्राप्त होता है। दोस्तों, भोलेनाथ के पूजन में कपूर का विशेष महत्व होता है। माना जाता है भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के लिए भोलेनाथ का पूजन कपूर से करना चाहिए। पूजा पाठ में आवश्यक सामग्रियों में से एक है कपूर। सब तरह की पूजा में कपूर का इस्तेमाल किया जाता है। हिंदू धर्म में कपूर को बहुत पवित्र माना गया है। पूजा पाठ में प्रयोग किए जाने वाली हवन सामग्री में भी कपूर का विशेष महत्व होता है। बिना कपूर के धार्मिक कार्य अधूरे माने जाते हैं। धार्मिक दृष्टिकोण के साथ ही स्वास्थ्य के लिहाज से भी कपूर फायदेमंद है। वास्तु और jyotish शास्त्र में भी कपूर के महत्व के बारे में बताया गया है। कपूर से एक विशेष प्रकार की सुगंध आती है जो वातावरण में फैल जाती है। मान्यता है कि इसकी सुगंध से मन और दिमाग दोनों को शांति मिलती है। दोस्तों, पूजा में कपूर का प्रयोग प्राचीन काल से ही चला आ रहा है। आज की इस वीडियो में हम आपको कपूर से करने वाला एक बहुत ही आसान उपाय बताने जा रहे हैं। इस उपाय को करने से भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों को मुंह मांगा वरदान देते हैं। इस उपाय को करने से सभी कष्टों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, यह उपाय जरूरी नहीं है आप सोमवार के दिन करें। इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें यह उपाय आपको संध्या काल के समय करना है। उपाय करने के लिए आप स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद एक छोटी सी कटोरी लें, उसमें आप दो कपूर के टुकड़े रखें और दो साबुत फूल वाली लौंग रखें।
अब अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। इस कटोरी को आप भोलेनाथ के चरणों में रख दें। इसके बाद सबसे पहले भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें, फिर आप माँ गौरी और भोलेनाथ को प्रणाम करें। फिर ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। जाप करने के पश्चात आप लौंग और कपूर को उठाएं और भोलेनाथ के चरणों से स्पर्श करें। इसके बाद इन दोनों लौंग और कपूर को आप अपनी आंखों से तीन तीन बार छुआएं। आंखों से लगाने के पश्चात आप अपने दोनों हाथों के बीच में लौंग और कपूर रखकर हाथ जोड़कर भोलेनाथ से अपनी सारी परेशानी कहें और सभी कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। प्रार्थना करने के पश्चात आप कपूर को वापस कटोरी में रख दीजिए और कपूर को जलाएं। कपूर जलाने के बाद आप कपूर के ऊपर दोनों लौंग रख दें। लौंग और कपूर जलाकर आप भगवान शिव की आरती करें। आरती करते समय लौंग और कपूर के जोत से आप भगवान भोलेनाथ की आरती अवश्य ही उतारें। जब लौंग और कपूर पूरी तरह से जल जाए, आरती पूरी हो जाए, उसके पश्चात आप लौंग और कपूर की भस्म को अपने हाथों से भोलेनाथ के चरणों पर लगाएं। भोलेनाथ के चरणों पर भस्म लगाने के पश्चात आप इस भस्म से अपने मस्तक पर तिलक करें। ऐसा करने से भोलेनाथ की असीम कृपा प्राप्त होती है। तिलक करने के पश्चात आप भोलेनाथ से हाथ जोड़कर अपनी सभी परेशानियों और कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। ध्यान रखें दोस्तों, आप इस भस्म का किसी और के तिलक ना करें। इस भस्म से सिर्फ आप अपने तिलक करें। जब तक ये भस्म है आप रोजाना भोलेनाथ के चरणों पर इसे लगाएं, फिर अपने मस्तक पर लगाएं। दोस्तों, इस उपाय को करने से भोलेनाथ की कृपा से शीघ्र ही आपको सभी कष्टों से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, अगर आपके घर में बहुत ही नकारात्मक ऊर्जा बढ़ गई है, बहुत लड़ाई झगड़े होते हैं, अशांति का माहौल रहता है, तो आप घर में सकारात्मक ऊर्जा और शांति का निर्माण करने के लिए प्रतिदिन सुबह और शाम कपूर को घी में भिगोकर जलाएं और संपूर्ण घर में इसकी खुशबू फैलाएं। ऐसा करने से घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है, तो सपने नहीं आएंगे और घर में अमन शांति बनी रहेगी। वैज्ञानिक शोधों से ज्ञात होता है कि कपूर की सुगंध से जीवाणु, विषाणु आदि फैलाने वाले जीव नष्ट हो जाते हैं, जिससे वातावरण शुद्ध हो जाता है तथा बीमारी होने का भय नहीं रहता। दोस्तों, यदि आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा, बनते काम बिगड़ रहे हैं, तो आप स्नान के पानी में कपूर के तेल की कुछ बूंदें डालकर उससे स्नान करें।
यह आपको तरोताज़ा तो रखेगा ही, आपके भाग्य को भी चमकाएगा। कपूर का तेल ना हो तो आप कपूर को थोड़ा सा पीस कर भी पानी में मिला सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके ऊपर राहु केतु का कोई दोष या शनि दोष है तो आप स्नान के पानी में कपूर के तेल की बूंदों के साथ साथ कुछ बूंदें चमेली की तेल की भी अवश्य डालें और फिर इससे स्नान करें। ऐसा करने से राहु केतु और शनि दोष नहीं रहेगा। चमेली का तेल जल में डालकर स्नान केवल आप शनिवार के दिन ही करें। दोस्तों, अगर आपके दाम्पत्य जीवन में मधुरता नहीं है, पति पत्नी के बीच तनाव है, तो रात को सोने से पहले पत्नी अपने पति के तकिए में सिंदूर की एक पुड़िया और पति अपनी पत्नी के तकिए में कपूर की दो टिकिया रख दें। प्रातः होते ही सिंदूर की पुड़िया को घर से बाहर फेंक दें और कपूर की टिकिया निकालकर आप अपने बेडरूम में जला दें। ऐसा करने से पति पत्नी के संबंध मधुर होते हैं। यदि आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप अपने बेडरूम के किसी कोने में कपूर की दो टिकिया रख दें और जब भी यह गलकर खत्म हो जाए तो आप नई टिकिया वापस से रख दें। इसके अलावा रोजाना संध्या काल के समय या रात्रि के समय आप अपने बेडरूम यानी कि शयन कक्ष में कपूर की दो टिकिया अवश्य ही जलाएं। ऐसा करने से आपके बेडरूम में उत्पन्न सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। पति पत्नी का संबंध मधुर होगा और तनाव दूर होगा। दोस्तों, आकस्मिक घटना या दुर्घटना का कारण राहु केतु और शनि होते हैं। इससे बचने के लिए रात के समय आप बजरंगबली के सामने बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान चालीसा का पाठ करने के पश्चात आप एक कपूर का टुकड़ा अवश्य ही जलाएं। ऐसा करने से आकस्मिक घटना या दुर्घटना नहीं होगी। दोस्तों, कभी-कभी आपने लोगों के मुंह से सुना होगा कि उन्हें पितृ दोष है, देव दोष है या कालसर्प दोष है। दरअसल यह सभी राहु और केतु के प्रभाव से ही होता है। इन दोषों से मुक्ति आपको कपूर दिला सकता है। इन दोषों से मुक्ति पाने के लिए और राहु केतु के प्रभाव को दूर करने के लिए आप कपूर का एक टुकड़ा लें, इसे शुद्ध घी में भिगोएं और इस कपूर को आप अपने मंदिर में रखकर जला दें। ध्यान रखें दोस्तों, ऐसा आपको प्रतिदिन तीन बार यानी कि सुबह, शाम और रात के समय करना है। ऐसा करने से पितृदोष, कालसर्प दोष, देव दोष से मुक्ति मिलती है। राहु केतु के प्रभाव भी दूर होते हैं। दोस्तों, कपूर के बारे में वैज्ञानिक शोधों के आधार पर यह भी कहा जाता है कि इसकी सुगंध से जीवाणु, विषाणु आदि बीमारी फैलाने वाले जीव नष्ट हो जाते हैं। यह वातावरण को शुद्ध करता है, जिससे बीमारी होने का खतरा भी कम होता है।
विज्ञान के अनुसार पूजा या हवन करते समय जब हम कपूर जलाते हैं तो उससे निकलने वाला धुआं आसपास की नकारात्मक ऊर्जा को भी नष्ट कर देता है। दोस्तों, अगर आपके घर में कहीं पर भी वास्तु दोष निर्मित हो रहा है तो आप उस जगह पर कपूर की दो टिकिया रख दें। जब वह टिकिया गलकर समाप्त हो जाए तब फिर उसी स्थान पर दो टिकिया रख दें। वास्तुशास्त्र के अनुसार वास्तु दोष को दूर करने का ये बहुत ही कारगर उपाय है। वास्तुशास्त्र के अनुसार जिस जगह कपूर की टिकिया रखी होती है वहां वास्तु दोष निर्मित नहीं होता और जहां वास्तु दोष नहीं होता वहां सुख शांति समृद्धि बनी रहती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार घर के कलेश और अशांति को दूर करने के लिए रात को सोने से पहले किसी पीतल के बर्तन में कपूर लेकर उसे गाय के घी में डुबोकर जला दें। ऐसा करने से घर के सभी कलेश नष्ट हो जाते हैं और घर में सुख शांति बनी रहती है। दोस्तों, अपनी समस्या के अनुसार आप कपूर के ये छोटे-छोटे से उपाय करके अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.